दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। शनिवार की शाम हम आपके सामने पेश करते हैं सप्ताह भर की खबरें और उन खबरों की हम लेते हैं खबर। हम कोशिश करते हैं कि आपको बताएं कि जो खबरें थीं उनको किस रूप में देखा जाना चाहिए और मीडिया ने किस रूप में पेश किया था। सबसे बड़ी खबर दोस्तों जो आज मैं आपके सामने इस सप्ताह की रखना चाहता हूं वो है कांग्रेस पार्टी से जुड़ी खबर। कांग्रेस पार्टी में जो उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, चुनाव रिजल्ट आने के बाद राहुल गांधी ने इस्तीफा दे दिया, लेकिन कांग्रेसियों को पूरा भरोसा था कि राहुल गांधी अपना इस्तीफा जरूर वापस कर लेंगे। जैसा कि होता आ रहा है कि कांग्रेस पार्टी में जब कभी कोई चुनाव हारता है तो प्रदेश का अध्यक्ष हो, पदाधिकारी हो या नेशनल, कई बार होता है कि लोग इस्तीफा देते हैं, फिर मान मनुअल होती है, फिर झंडे लहराए जाते हैं और आकर के टेन जनपथ के सामने या 24 अकबर रोड के सामने खूब नारेबाजी होती है, शोरगुल मचता है और अल्टीमेटली फिर पता चलता है कि जो नेता है उसने इस्तीफा अपना वापस कर लिया है, सब कुछ पहले की तरह चलेगा। लेकिन राहुल गांधी ने बिल्कुल साफ शब्दों में मना कर दिया कि वो अपना इस्तीफा वापस नहीं करने जा रहे हैं। तब जाकर कांग्रेस पार्टी के जो बड़े नेता हैं, खासकर जो राज्यों के बड़े नेता, जो केंद्रीय समिति में उसके नेता हैं, उनको यह लगा कि अब तो हमें कुछ न कुछ करना पड़ेगा। तब से अब तक न जाने कितने सुझाव आ चुके हैं। एक सुझाव यह भी आया कि कांग्रेस के पदाधिकारियों के मंडल में जो सबसे बुजुर्ग नेता हैं उनको फिलहाल अंतरिम अध्यक्ष बना दिया जाए। इसके लिए मोतीलाल वोरा से लेकर के कर्ण सिंह, तमाम लोगों के नाम आए। लेकिन इसकी आलोचना भी शुरू हो गई और लोगों ने यह कहना शुरू किया कि अगर चुनावी हार के बाद एक नौजवान नेता राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद अगर बहुत ज्यादा उम्र दराज नेताओं को, बुजुर्ग नेताओं को अंतरिम अध्यक्ष बनाया जाएगा तो इसका संदेश आम जनता में अच्छा नहीं जाएगा। और दरअसल जब ये खबरें आने लगी थीं तभी सोशल मीडिया पर इस हवाले बहुत सारी बातें, बहुत सारी टिप्पणियां आम लोगों की आने लगी थीं। तो अब कुल मिलाकर कांग्रेस पार्टी में ऐसा लगता है कि पार्टी सीरियस हुई है, क्योंकि इस बीच में कर्नाटक से लेकर गोवा तक, तेलंगाना से लेकर के और दूसरे सूबों में बहुत सारे जो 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 कमजोरियां पार्टी की थी वो अचानक उजागर होने लगी थी। लोगों को लगा कांग्रेस पार्टी में कि अगर यही हाल रहा तो कांग्रेस और मुश्किलों में फंस जाएगी।
तो अब यह लगता है कि कांग्रेस पार्टी को अगले सप्ताह उसको एक नया अध्यक्ष मिलेगा। लोग कई बार सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं अपने नेताओं को प्रभावित करने के लिए, वो ये कह रहे हैं कि युवा पीढ़ी के ही किसी व्यक्ति को या अधेड़ उम्र के किसी व्यक्ति को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए। एक ऐसा चेहरा जो बेदाग हो, जो विवादों में न हो और जो मेहनत से काम कर सके। अब देखते हैं कि कांग्रेस पार्टी किसको चुनती है अपना नया अध्यक्ष। यह एक बड़ा यक्ष प्रश्न है जो कांग्रेस नेताओं को जिसका जवाब देना है। और दोस्तों, हमारी जो दूसरी आज की महत्वपूर्ण खबर है वो कर्नाटक के बारे में है। कर्नाटक के बारे में 11 जुलाई को सर्वोच्च न्यायालय ने वहां के जो बागी कथित विधायक थे बागी, उनकी तरफ से दायर एक याचिका की सुनवाई के बाद फैसला सुनाया कि आज यानी 11 जुलाई के दिन उन्होंने कहा कि रात यानी दिन बीतने से पहले कर्नाटक विधानसभा के अध्यक्ष याचिकाकर्ता विधायकों के इस्तीफे पर फैसला ले लें। इस पर विधानसभा अध्यक्ष ने, जो के आर रमेश कुमार हैं, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को ऐसा आदेश देने का उन्हें कोई अधिकार नहीं है। ऐसा लगा कि न्यायपालिका और विधायिका के बीच में एक बार फिर ठन गई है। न्यायालय में 10 विधायकों की तरफ से भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने याचिका के पक्ष में दलीलें पेश की थीं। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई, न्यायमूर्ति दीपक गुप्ता और न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस की 3 सदस्यीय पीठ ने सुनवाई जो बाद में की शुक्रवार के दिन, इस पर देखा गया कि जो रमेश कुमार ने बयान दिया था स्पीकर साहब ने और जो उनकी तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी ने याचिका पर चर्चा की थी, कई महत्वपूर्ण मुद्दे उठ गए थे। राजीव धवन साहब ने भी एच डी कुमारस्वामी जो मुख्यमंत्री हैं उनकी तरफ से आर्गू किया था और तब माननीय न्यायाधीशों की टीम ने, खंड माने पीठ ने ये कहा कि 16 जुलाई को आगे विचार करेगी पीठ और शुक्रवार की स्थिति के अनुसार अब माना यह जा रहा है कि शुक्रवार को जो फैसला आया है उस पर अब यथास्थिति वहां पर लागू रहेगी। अब कर्नाटक के प्रसंग में ये बताना आपको बहुत ज़रूरी है कि कर्नाटक में जिस तरह का नाटक चल रहा है उसके रंगमंच ऐसा लगता है कि बेंगलुरु में भी हैं, उसका रंगमंच मुंबई भी रहा और एक हद तक माना जा सकता है कि दिल्ली भी। संसद में जब ये मामला विपक्ष ने उठाया, संपूर्ण विपक्ष ने, तो हमारे देश के रक्षा मंत्री ने कहा कि इस मामले में उनकी पार्टी या केंद्र की सरकार का यानी भारतीय जनता पार्टी का कोई हाथ नहीं है।
लेकिन बंगलुरु एयरपोर्ट पर जब विधायकों को मुंबई भेजा जा रहा था, तब भारतीय जनता पार्टी के कर्नाटक में जो टॉप लीडर हैं, जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं कई बार, बी एस येदियुरप्पा साहब, उनके खास जो सहयोगी हैं, सहकर्मी हैं, उनकी तस्वीरें विधायकों के यात्रा का प्रबंध करने में जुटी हुई तस्वीरें दिखाई पड़ी। सवाल उठा कि ये जहाज जो जा रहा है वो किसने मैनेज किया है एयरक्राफ्ट। यह भी सवाल उठा कि जो मुंबई में होटल बुक किया गया है वो कैसे मैनेज हुआ है। और सब छोड़ दीजिए तो ये जो औचित्य क्या था कि अगर कर्नाटक के सिंचाई मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता डी शिवकुमार, अगर वो मुंबई के जो प्रदेश अध्यक्ष है कांग्रेस के मिलिंद देवड़ा के साथ मिलने जब गए कांग्रेस के अपने साथियों से, जो जाहिर है नाराज होकर बगावती अंदाज में मुंबई चले गए हैं, उनसे जब वो मिलने गए तो उसी होटल में कमरा बुक कराने के बावजूद महाराष्ट्र की पुलिस यानी मुंबई की पुलिस ने उनको अंदर घुसने से इनकार रोक दिया। अब सवाल यह है कि क्या एक वरिष्ठ मंत्री कर्नाटक जैसे सूबे का वो होटल में क्या कानून व्यवस्था के लिए संकट पैदा हो सकता है? लेकिन मुंबई प्रशासन ने, मुंबई की पुलिस ने कहा कि इससे कानून व्यवस्था की स्थिति पैदा हो गई हो जाएगी, लिहाजा होटल में उनको घुसने नहीं दिया जाएगा। तो ये सारा जो नाटक है वो क्या साबित करता है? क्या वो ये साबित करता है जो हमारे रक्षा मंत्री ने BJP की तरफ से या सरकार की तरफ से जो बातें कही कि उनकी पार्टी, उनकी सरकार का इसमें कोई रोल नहीं है? बल्कि उन्होंने तो ये तक कह दिया, जो बड़ा दिलचस्प था, कि राहुल गांधी जी ने इस्तीफा दिया है पार्टी के अध्यक्ष पद से, लिहाजा उनके विधायक इस्तीफा दे रहे हैं। भाई, अगर उनके विधायक अपने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के इस्तीफे की वजह से इस्तीफा दे रहे हैं तो उनको पार्टी को मजबूत करने में जुटना चाहिए, न कि सदन की सदस्यता से इस्तीफा देना चाहिए। तो ये जो मामला है वो कुल मिलाकर बहुत दिलचस्प है और इस दिलचस्प मामले का क्या पटाक्षेप होगा ये मुझे लगता है कि अगले सप्ताह के शुरू में ही, बल्कि शुरू के दो तीन दिनों के अंदर ही तय हो जाएगा। दोस्तों, हमारी आज की तीसरी खबर रेल मंत्रालय से जुड़ी है, रेलवे से जुड़ी है। और वो खबर क्या है? खबर यह है कि रेलवे के जो कर्मचारी हैं, जो उनकी यूनियनें हैं, वो इस वक्त भारत की रेलवे के आंशिक या यूं कहा जाए कि क्रमशः प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण के खिलाफ अभियान चला रहे हैं। ये जो निजीकरण है उसको PPP Model भी कह सकते हैं, क्योंकि निजीकरण के अनेक चेहरे हैं। विनिवेशीकरण भी एक तरह का निजीकरण का एक की एक प्रक्रिया है, PPP Model भी है।
जिसको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कहते हैं। अभी पता ये चला है, जिसका खुलासा काफ़ी पहले हो गया था, कि बहुत जल्दी भारत को प्राइवेट रे, रेल यानी पा, पा, रेल गाड़ियां मिलेंगी। यानी हमारे देश का जो आम आदमी है वो निजी क्षेत्र में निजी सहयोग से सर, सरकार की तरफ से उसको बाकायदे ट्रेनें मुहैया कराई जाएंगी और प्राइवेट कंपनियां ट्रेन चलाएंगी। इसके लिए आ रहा है कि दिल्ली से लखनऊ के बीच में चलने वाली तेजस एक्सप्रेस को पहले चलाया जाएगा प्राइवेट संचालन में। जाहिर है किराया तय करने का अधिकार प्राइवेट कंपनी का होगा, उसमें रख रखाव, उसमें रिजर्वेशन, उसमें सारी की सारी प्रक्रियाएं उनकी होंगी। इसके अलावा रेलवे के कई और जो उपक्रम हैं, खासकर उसके कई ऐसे उपक्रम जहां निर्माण कार्य होता है, उनको भी PPP Model पर ले जाने की चर्चा है। कई ऐसे मामले हैं जहां पर कई ऐसे क्षेत्र हैं जिनको पूरी तरह निजीकृत करने का भी प्रस्ताव लोग बता रहे हैं, सूत्र हमारे बता रहे हैं कि वो भी डिस्कशन का हिस्सा है। तो एक तरह से भारत की रेलवे जो सबसे बड़ा उपक्रम है पूरी दुनिया का माना जाता है सार्वजनिक क्षेत्र का, उसके आंशिक या क्रमशः प्राइवेटाइजेशन का रास्ता साफ हो गया है और Narendra Modi जी की सरकार ने इसको अंजाम दिया है या अंजाम देने जा रही है। इसको लेकर देश के अलग-अलग क्षेत्रों में रेलवे के कर्मचारियों की यूनियनें रोजाना प्रदर्शन कर रही हैं, प्रोटेस्ट मार्च कर रही हैं, धरना दे रही हैं, उनके परिजन भी इसमें शामिल हो रहे हैं। देखना है कि ये कितना बड़ा प्रतिरोध का रास्ता बनता है और इससे क्या सरकार पर कोई असर पड़ता है। इस बारे में आप देखिए हमारा एक वीडियो जो बताता है कि रेलवे के प्राइवेटाइजेशन, क्रमशः प्राइवेटाइजेशन पर किस तरह कर्मचारी प्रतिरोध कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
देखिए, सीधी सी बात है कि आज के तारीख में भी अगर आप देखें कि सबसे ज़्यादा लोग जो दूर दराज इलाकों में से, अगर हम दिल्ली की बात करें, दिल्ली के अंदर एक बड़ा वर्किंग क्लास जो काम करने आता है वो झारखंड, उड़ीसा, साउथ देश के बिहार, यूपी अलग अलग इलाकों से आता है। वो किसी फ्लाइट में सफ़र करके नहीं आता जाता, वो रेलवे में सफ़र करता है। और सिर्फ उसकी बात नहीं, देश के आम लोग अभी भी रेलवेज में सफ़र करते हैं। और आप जैसे ही प्राइवेटाइज करेंगे, सीधे सीधे आप उस, उनके कमर के ऊपर एक बहुत बड़ा मार कर रहे हैं। दूसरी बात कि कर्मचारियों का भी ये मानना है कि भाई जन परिवहन जो है वो जनता की सवारी है, इसका आप निजीकरण मत कीजिए।
जो रेलवे के कर्मचारी हैं, जो एम्प्लॉय हैं, उनके नौकरी का गारंटी, उनके सिक्योर जॉब, वो बड़ी मात्रा में हायर एंड फायर में जाएगा, वो कॉन्ट्रेक्चुअलाइजेशन में जाएगा। और उसी के साथ साथ निजी कंपनियां, इतने बड़े पब्लिक सेक्टर में निजी कंपनियां का अकाउंटेबिलिटी नहीं है कि उस देश के जनता को सर्व करे, वो अकाउंटेबिलिटी सरकार का है।
लाखों की संख्या में रोज़ हमारे देशवासी इधर से उधर जाते हैं, उनको टिकट नहीं मिलती हैं, उनकी बुकिंग जो है दो दो महीने बाद की बुकिंग होती हैं।
तो हमारे यहाँ पूंजीपतियों को भी दिखता है कि ये लाभ का सौदा है, ये जो है यहाँ पे तो रेलवे तो बहुत पैसा कमाने वाली चीज़ है, तो इसलिए तो पूरे रेलवे रेलवे की तरफ नज़र है उनकी। अभी अडानी जी को पांच एयरपोर्ट दिए थे उन्होंने पिछले कार्यकाल में, और मुझे लगता है कि अब अडानी की नज़र रेलवे पे है। लेकिन देश का मजदूर आंदोलन, देश का ट्रेड यूनियन हमेशा से सरकार की मजदूर विरोधी नीतियों के विरोध में खड़ा रहा है और अभी भी सरकार चाहे कितनी भी मजबूती के साथ अपने आप को साबित करे कि हमारे साढ़े तीन सौ का हमें समर्थन है, चार सौ का समर्थन है, लेकिन देश की जनता ने उनको बेचने के लिए नहीं समर्थन दिया है। देश की जनता ये भी देखती है कि अगर ये देश को बेचने की कोशिश करेंगे, सार्वजनिक क्षेत्र को बेचने की कोशिश करेंगे, रेलवे को बेचने की कोशिश करेंगे, तो लाखों की संख्या में सड़कों पर उतरेगी और सरकार की नीतियों का विरोध करेगी।
दोस्तों, हमारी अगली खबर है कि देश के पूर्वोत्तर में यानी असम में वहाँ के बहुत महत्वपूर्ण दस कवियों पर सरकार ने एफआईआर कराने का एक फैसला किया है और एफआईआर दर्ज हो गई है। इनमें हाफिज अहमद समेत असम के दस कवियों पर जो एफआईआर दर्ज हुई है, इसमें बताया जाता है कि प्रणोजीत दोलोई नाम का कोई व्यक्ति, वो शिकायत किया था उसने कि इन लोगों ने ये जो कविताएं लिखी हैं, इन कविताओं में जो नागरिकता कानून है जो बहुत विवादास्पद है, उस विवादास्पद नागरिकता कानून को एक तरह से विषय बनाया गया है और इन कविताओं में ऐसा लगता है कि ऐसी बात कही गई है जो राज्य के लिए एक खतरनाक बात है। तमाम तरह के इस तरह के आरोप लगाए गए हैं और दिलचस्प बात यह है कि उन तमाम कवियों को उनके नाम इकट्ठा करके और उन पर एफआईआर कर दिया गया है। तो ऐसा लगता है कि अपने देश में कवियों को एक तरह से सताने की, उनके खिलाफ जुर्म की यानी अपराध की प्राथमिकी दर्ज कराने की ये संभवतः इतने बड़े पैमाने पर कवियों पर दस कवि, ये शायद पहली घटना है। इसके पहले लेखक, बुद्धिजीवी, पत्रकार, एक आध जगहों पर कवि भी फंसाए गए हैं, उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है, लेकिन वो राजनीतिक आंदोलनों में भागीदारी के नाम पर या अन्य कारणों से। अब जैसे आंध्र प्रदेश में कवि कई कवियों पर अलग अलग एक एफआईआर हुए, किसी पर कोई मामला दर्ज कराया गया था, जैसे वरवरा राव या और तमाम ऐसे कवियों पर किए गए थे मुकदमे समय समय पर, लेकिन उन कवियों पर अलग अलग मामले हैं। लेकिन यहाँ पर माफ कीजिएगा, अनोखी खबर है कि वहाँ की सरकार ने असम के दस महत्वपूर्ण कवियों पर सिर्फ और सिर्फ नागरिकता कानून जो विवादास्पद है उसको लेकर कविता लिखने के अपराध में, अपराध विद इन द कोर्ट, अपराध में ये एफआईआर दर्ज कराई है। आश्चर्यजनक यह है कि अगर आप देखें, बहुत सारे अखबार दिल्ली से छपने वाले इस खबर को उन्होंने बहुत प्रमुखता नहीं दी है, जबकि मेरा मानना है या हम जैसे तमाम लोग सोचते हैं कि अगर देश के लेखकों, कवियों, पत्रकारों को अगर अपनी बात कहने से, अभिव्यक्ति से रोका जाएगा तो वैसे ही भारत अभिव्यक्ति की आज़ादी का जो ग्राफ है, इंटरनेशनल ग्राफ, ग्लोबल इंडेक्स, उसमें हम 140वें नंबर पर हैं, 180 मुल्कों की सूची में, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में, प्रेस फ्रीडम की जो बात की जाती है उसमें। तो इस तरह से भारत की जो हैसियत है, भारत की जो छवि है, लोकतांत्रिक छवि, वो और गिरेगी। ये एक बहुत ही खतरनाक मंजर है जो हमें नॉर्थ ईस्ट में दिखाई पड़ा है। और ये जो चित्रकथा है जो असम के दस कवियों के एफआईआर के मामले में, ये कारवां मोहब्बत नाम की संस्था से आया है और आप कारवां मोहब्बत की के इस वीडियो को देखिए।
Write down, I am a Mia. My serial number in the NRC is 20,543. I have two children. Another is coming next summer. Will you hate him as you hate me? Right. Write down, I am a Mia, a citizen of a democratic secular republic without any rights. My mother is a devoter, though her parents are Indian. Right, I am a Mia of the Brahmaputra. Your torture has burned my body black, reddened my eyes with fire. Right, I am a Mia.
আমি মিয়া, তুমি আঙ্গ মা, তোমার কোলে জন্ম আমার, তোমার কোলে জন্ম আঙ্গ বাবার, আঙ্গ মার, আঙ্গ দাদার। মা, তাও তুমি কও আমি তোমার আপন না, আমি তোমার কেউ না। মা, আমারে তুমি ঘৃণা করো, কারণ আমার পরিচয় তোমার কোলে জন্ম নেওয়া আমি সেই অভিশপ্ত মিয়া। মা, তুমি আমারে বিশ্বাস করো না, কারণ আমার মুখে দিগলা দাড়ি, পিন্ধনে লুঙ্গি। মা, আমি তোমার কাছে আমার পরিচয় দিতি দিতি ব্যাকুল হয়ে যাই, তাও হাজার কষ্ট লাঞ্ছনা বাঞ্ছনা সহ্য কইরাও কই, মা আমি তোমারেই ভালো পাই।
हमारी दोस्तों अगली जो खबर है वो एक बहुत ही दिलचस्प खबर है और वो खबर है पुडुचेरी से। पुडुचेरी जिसको पांडिचेरी पहले कहा करते थे, इस पुडुचेरी को चूंकि एक छोटा प्रदेश है आमतौर पे, इसको आ, आ, बहुत महत्व के साथ मीडिया में आ, इसकी कवरेज नहीं होती है, लेकिन एक इस बार बहुत दिलचस्प खबर आई है और वो ये कि सुप्रीम कोर्ट ने, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को वहां की लेफ्टिनेंट गवर्नर किरण बेदी जी की एक याचिका को सुनने से इनकार कर दिया या उस पूरी याचिका को एक तरह से खत्म कर दिया। वो क्या था? उन्होंने मद्रास हाई कोर्ट के एक फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। आमतौर पे उपराज्यपाल इस तरह के काम नहीं करते, लेकिन किरण बेदी जी आ, अलग ढंग की हैं और बहुत ही उनका एक जुझारू और संघर्षशील अफसरी इतिहास रहा है। उन्होंने बहुत अच्छे भी काम किए हैं, विवादों में भी रही हैं, लेकिन उन्होंने उपराज्यपाल के तौर पे उनके यहाँ से एक याचिका दायर हुई और चैलेंज किया गया मद्रास हाई कोर्ट के फैसले को कि भाई जो उनके अधिकारों में कटौती मद्रास हाई कोर्ट के फैसले से हुई है उसको आ, आ, फिर से वहाँ पर लागू किया जाए, पदस्थापित किया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसकी सुनवाई से साफ इनकार किया और उसको निरस्त कर दिया। इस पर जो पुडुचेरी के मुख्यमंत्री हैं आ, उन आ, वो, वो नारायण स्वामी जी, वी नारायण स्वामी कांग्रेस पार्टी के हैं, वो बेहद खुश हैं क्योंकि पिछले काफ़ी समय से वी नारायण स्वामी और किरण बेदी के बीच में घमासान चल रहा था। ऐसा लग रहा था कि उपराज्य उपराज्यपाल भवन और मुख्यमंत्री निवास दो पोल हो गए हैं, दो ध्रुव हो गए हैं और दोनों तरफ से गेंदबाजी हो रही है। और जब भी कोई विधेयक का मामला आता, किसी अपॉइंटमेंट का मसला आता, राज्य सरकार के काम में उपराज्यपाल भवन दखल देता और उस चुनौती से निपटने के लिए कई बार सरकार को कोर्ट में या ऊपर की जो हस्तियां हैं, चाहे वो केंद्र में प्रधानमंत्री हों या राष्ट्रपति हों, हर जगह जाना पड़ता था, पिटीशन देना पड़ता था, या अर्जी देनी पड़ती थी या मौखिक रूप से बात करनी पड़ती थी। कई बार केंद्र तक ये मामला आया लेकिन केंद्र सुलझा नहीं पाया, तो न्यायपालिका में अंततः ये मामला गया और इस बार न्यायपालिका ने उनको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो ये एक फैसला आया है, मैं समझता हूं कि इससे पुडुचेरी में मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल के बीच एक बेहतर कामकाजी जो रिश्ते हैं, जो तालमेल है, वो स्थापित होगा। ये आ, आ, चाहिए अब उपराज्यपाल को कि कन्फ्रंटेशन का रास्ता छोड़कर राज्य प्रशासन को सहयोग करें, क्योंकि राज्य प्रशासन की वो स्वयं मुखिया हैं। तो आज की हमारी इस बुलेटिन में हफ्ते की बात में इतना ही। आपके सुझावों का हमेशा हमें इंतज़ार होता है ताकि हम अपने को और बेहतर बना सकें। इन शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।